स्वाटी काल झी मेहा हरजोतкими और स्टूसे वेखरो प्रोग्राम खबर पढ़ताल सडुनल जोड़े होईने सेनियर पत्रकार सुरिंद डला जी बहुत भूस्वागत तर्डला जी साश्रिकाल सवसिकाल हर्जोच जी बहुत बहुत तान्वार तो अडवी और दुनिया पर दे पंजाबी आंड़ी बहुत बहुत तान्वार सो डला जी प्रोग्राम देविच कई खबरां लेके जो है आपा हाजिर होया हरवादी तर आज भी आपा खास खबरां देविच पर पूरी जानकारी दर्शका देना अलसांजी करांगे गाला पास जरूर करांगे मनीश से सोधिया दीवी क्योंकि CBI वलो पेश उनली कहा गया सो एकवा फिर तो एकसाइस पॉलिसी वाला शरापॉलिसी वाला मामला जो है सुर्खिया देविच आगया उदर पटियाला देविच नवजोद सिंग सिद्धू दे समर्थक लगातार हुन मांग का रहेने कि डॉक्टर नवजोद को और सिद्धू चोन लड़न इस उपर अपडेट तो आड़े तो जरूर लेना चाहांगी उदर बठिंडा रिश्वत कांड मामले दीजे कर आपा गल करिये ता सुर्खियां विच लगातार बढ़े होया है वरोधी तिरावनो लगातार स्यासी हमले जो है पंजाब सरकार उपर किते जारे ने उन सवाल खड़ा ह को या पर है कि दिल्ली वल्लों जो है अडिके विजलन्स बेरोधी कारवाई वीच लगाए जारे ने आखिरे अडिके कोण पा रहे है कि केड़े दारते पा रहे है इसी जानकारी वी तो आड़े तो जरूर चाहांगे नाल दिनाल जलंदर जिमनी चोड़नों लेके हुन की सरगर्मियां चाल रहे हैं उस्जा अपडेट वी तो आड़े तो इस प्रोग्राम दे विच जरूर लवाँगे सो डला जी सब तो पहला जेकर गाल करिए ता मोगा दे बुद सिंग वाला तो अमरित पाल सिंग ने जड़े उन्हाने पत्तरकारां दिनाल गाल बाद किती ग गाल बाद दुरान उन्हाने के है कि जेकर पुलिस चाहे ता मेंनों गिरफतार करना चाहूंदी है जेकर पुलिस ता मेंनों गिरफतार कार सागदे ते नाल दिनाल उन्हाने वी गाल के ये कि जिड़ी सरकार है ओ अमरित संचार महीमतों कबराई हुई है इना बेयाना नो उसे कीवे देख देओ अमरितपाल सिंग बुद्ध सिंग वाड़ा गए होई सी कालिक समागमच और पत्रकारा नाल उठे गालबाद कार रहे सी ते ओ लगातार अमरितपाल एग कह रहे सी कि मैं किसे वी विड़े गरफतारी देनली त्यारा मैंनू पुलिस दसे मैं जठे समे ने अमरितपाल केंदेने कि बहुत वड़ी गिंदीच लिड़े नौजवान ने ओ केमिकल नशे नशे चड के तरम नाल जोड़ रहे ने पर अमरित पाल सिंग होना दे मामले ते काफी जादा गयमा गयमी वेखनू मेल रही है पिछले कुछ दिनातों दला जी बठंडा रिश्वत कांड मामले दी जेकर गाल करिये लगातार विरोधी तिरा को लिक वड़ा मुद्दा मिल्या हुए है विरोधी तिरा लगातार बठंडा रिश्वत कांड मामले नू लेके सरकार दे उपर तिखे सियासी हमले कारे याने विरोधी तिरा दी जेकर आपा गल करिये ता परताप सिंग बाजवा सुपाल सिंग खेरा अकाली दल दे लीडर भी जड़े है लगातार सवाल चक रेने के आखिर विजलन्स विरोधी कारवाई वी चड़िके किते पहरे ने दूझे पास से जेकर आपा पंजाब दे मुकमंत्री पग्वंतमान दी गल कार दिया तो उन्हाने साफ तो और थे विजलन्स विरोधी नू हरी चंडी दिती है कि तो आनू कोई भी मुल्जम लगदा है कोई भी प्रिष्टाचार कार रहे है तो तुसी उसे उपर बंधी कारवाई जरूर करनी है पर इस सब्दे बावजूद जो आपा विरोधी तिरां दी गल कार देयां जो विरोधी तिरां कहा रही हैं ने कि जड़े अडिके पाए जारे ने दिल्ली तोडिके पाए जारे कि जड़े अडिके पाए जारे ने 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 कि जड़े अडिके पार देयां ता एक पास से पार्टी जनता पार्टी है दूजे पास से आ पुरा पंजाब इस गालनू लेके हर्जोजी हरान है दिली च आम आदमी पार्टी दी कट्टर इमानदार सरकार है पार्टी जनता पार्टी दी इमानदार सरकार है घरफतारी जदों जेहें मामलियां दे वेचे होनी हुंदी है उदे ली सूबा सरकार दी अजंसी विजलन्स ब्यूरो दे हाथ पूरी ताकत है उन विजिलन्स ब्यूरो नो पकवंतमान ने सपस्ट हुकम दते होए ने के करप्शन दे खलाफ आम आदमी पार्टी दी पंजाब सरकार दी जीरो टॉलरेंस दी नीती है पाव करप्शन दे खलाफ सेहन शीलता जड़ी है उस जीरो है बिल्कुल सहन नहीं कीता जाओगा करप्शन हो उन जीरो टॉलरेंस नीती है पकवंतमान ने ता कहता विजिलन्स ब्यूरो ने उससे हिसाब नाल ट्रैप दे विच मदद कीती शिकायत करता दी इजड़ा ट्रैप लगया है यह विजिलन्स ब्यूरो दी मर्जी बिना नह शिकायत करता दी की करप्शन होनी है रिश्वत मंगी जारी है रिश्वत कौन मंग रहे है रिश्वत किस दे अदारते मंगी जारी है किस दे लई मंगी जारी है सारा कुछ ता विजिलन्स ब्यूरो नूँ पता सी हुन पकवंतमाने क्या विजिलन्स ब्यूरो नूँ की नि पंजाब दा खेतरी मीडिया, सोशल मीडिया, सारे जडे निर्पक चैनल ने पंजाब दे उना सारिया ने खबर चक ली, ते उसतो बाद में नू लग दाए कितना किते दिलीच, जडे जडे साब का, जडे मजूदा विदाएक ने, उना दे जडे दिलीच संपरक सूतर ने, उस्तो बाद ओ एक्टिव होए होंगे। मेरा शाक्षी है कि जड़े विदायक ने उन्हादे जड़े दिली आले संपर्क सूतर ने ओ एक्टिव होए होंगे। और वक वक तरानिया चरचावा ने कि इना दे बहुत तकडे संपर्क ने। अब पुलिटिकल संपर्क वी ने अफसरा नाल संपर्क वी ने परानिया पार्टियां च भी रहे ने। तो जड़े उस संपर्क ने उस संपर्क कितना किते कें दे दबा बनाओन च काम्याब होए है। पर इस सवाल हजे भी खड़ा है हजो जी कि यो दबा किस ते बनाया गया। दबा विजिलन्स ब्यूरो ते लगदा है। पामे आम आदमी पार्टि दे सारे बुलारे एक एरे ने किसे नो बक्षा नहीं जाएगा विजिलन्स ब्यूरो ने रपकता देनाल काम करेगी। में नो लगदा है आखरी नतीजे ते नुमाना ते पहुंचन तो पहला एक दा देन विजिलन्स ब्यूरो नो होर देदेना चाहिदा है क्योंकि सूतर अजैया खबरान दी वी जानकारी दे रहे ने के कितना किते सरकार मन बना रही है के विजिलन्स ब्यूरो नो ग्रीन चंडी देदती जावे के तुसी कनून मताबक अगे वदो और जिड़ा स्पीड ब्रेकर लाया गिया है अन उफिशल तार ते जिड़ा देखदानी किसे नो स्पीड ब्रेकर चुमबक दी तरह विजिलन्स ब्यूरो दी कारवाई नो रोकदा है नूटन दा तीज्या ला लाग जानदा कही वरी नूटन दा तीज्या ला असी वद्यार थी जीवन दे विच बहुत पढ़दे होंदे सी ओ नूटन दा तीज्या ला मैं सद आरंजा बोल दना नूटन दा तीज्या लाए दे लाए जिन्नी तेजी नाड विजिलन्स ब्यूरो घरफतार करन दी त्यारिच सी ओनी तेजी नाड जिड़ा विरोधी पाक सी ओ घरफतारी रोकन दी त्यारिच सी सो दो मादे वेच बराबर दा जड़ा ओ दभा लगया पर न्यूटन दा तीजा लाय थे फेल हो गया क्योंकि विजिलैंस ब्यूरो ते दभा जादा पहाँ गया कई लोग उस तेरनू लबबन चे लाग गे ने हर जो जी खोज शुरू होगी परताब बाजवा होनी केंदे के विदान सबादा सेशन है विदान सबादे सेशन चसी पूरा जोर लावांगे के इस मुद्दे ते सरकार नो असी दबाब नाईए और सरकार सामने शीशा दखाईए सुखपाल खेरा ने भी कहता सुखपाल खेरा केंदे विदान सबादे सेशन चस इस मुद्दे ते असी पूरा वाला जाँगे सु मिनुए लग दाए बड़ा एहम सेशन है विदान सबादा एक ता टकराद चल रहे है पंजाब दे गवर्नर नाडा आम आदमी पार्टी दा दूसरा पगवंतमान साब दाए बजट सेशन बड़ा एहमित वड़ा बजट सेशन है विरोधी तेरह त्यारी करके बैठियाने वी कीप जाब दा करजा वदद है या कटद है क्योंकि दावासी सरकार दा वी असी करजा खतम करांगे जदो मनपित बादल ने पिछला बजट पड़े आ उदे पॉनेक तिन लख करोड दे करजे दिया चर्चावा सी हुने इस वार जदों आम आदमी पार्टी ने भी पहला बजट पास कीता तिक करजा लगपा गोथे ही सी क्योंकि दो तेन मीने पहले ही सरकार बदली सी पर हुन की पंजाब दा करजा पॉने तेन लख करोड तो कटके टाही लख करोड हो जू यहां सवा तेने लख करोड पार कर जूगा एदे उपर सारी गालटी की हुई है इस करके विरोधी तेरा इस वार पूरी त्यारी नाल जान गिया क्योंकि बहुत सारे लीडर ने करप्शन दे केसांच अंदर ने सदू संदर शाम रोडे ते होर वी कई लीडर ने कैपटन संदीप संदू तो पूछकेच चल रही है करप्शन दे मामले ते ओ ता कैपटन अमरिंदर दी बहुत नेडे सी कैपटन संदीप संदू हलाकि मैं अगे भी कहना हूना कैप्टन मरिंदर दी क्लीन चेटनी किसे ने फरोली है जे विजलन्स ब्यूरों ने फरोली नी उत्थे भी कोई न्यूटन दा तीजा ला लग गया होना मैंनों लग दा है पर सवाल है सवाल है बड़ा इंपॉर्टन्ट है कि की विदानसबा सेशन तो पहला पंजाब दी सरकार इजाज़त देद होगी विजलन्स ब्यूरों ने के तुसी कम नभेड़ लो कनून मतावक क्योंकि नहीं ता विदानसबा दे सेशन चेस वार बहुत जादा हंगामा होन असी पिछले विदानसबा सेशन देखे सरारी साब दा मुदा खूब सुर्खियां चरिया ते आम आदमी पार्टी दे जिड़े अक्स दे उत्ते काफी हो दा नुकसान होया उस संगरूर जिमनी चौन चवी लोका ने देखिया नुकसान होया होन सानु पता है अगली जिमन जित्या ता इधे दूर गामी नतीजे आम आदमी पार्टी लई चुबन वाले सबत हो सकते ने आम आदमी पार्टी दे अंदर दो तरह दी AKW आज है जिड़े आम आदमी पार्टी देंदर BOMत है विल Notes या विलेंटेर ना गल होंदी लीडर ना गल हुन्दी हो सारे विजिलेंस ब्यूरो दी कारवाई शक्की क्यों लग रही सो आम आदमी पार्टी चवी ये दबा है कि ये जेड़ा प्रसेस है इमान दारी नाड हो जावे क्योंकि ये मामला बार आ गया जेता ये जखम टक्या हुंदा पहला ही क्योंकि हुन देखो ना पंजाब किनिया पंचाइता ने बारा हजार तो वद पंचाइता ने हुन किनिया पंचाइता तो कमिशन मंगी जारी होनी है किसे वल्लों या किसे दे नाते एवी गल बहुत वड़ी है अपने आप दे बेच इस करके मामले वड़े हो गे और बठंडा रिशुत का अंड दा मामला था बहुत जादा वड़ा हो गया हलाकि जेडी बठिंडा आली कांगरस दे लीडर ने या परताब आजवा तो बिना होर बहुत सारे कांगरस दे लीडर ने सुखपाल खेरा परताब बाजवा होर भी कई लीडर विरोध कार रहे ने पर कुछ के लीडरा ने इस मुद्दे थे उस तरह दा विरोध नहीं कीता राजा वडिंग भी कोई बहुत जादा हमलावर नजर नहीं आरे इस मसले थे खुल के मिदान जेच निकले राजा वडिंग जी भी नजर नहीं आरे बठेंडेच भी के दे तरना तरना उना ने भी लाता होवे सरक्टा उस दे बार जहीं गल दिखी नी पर ए मुद्दा विरोध दी ते रांदे ली फिर भी वड़ा मुद्दा है अकाली दलने ए मुद्दा चक्या हुए है क्योंकि एक साल बाद लग पागे तै हो जो के पार्लिमेंट दी चोन कदों होनी है अगर विजिलेंस ब्यूरो इस रिश्वत कांड नू नेपरे नहीं चाड़ूगी ते ये दिनाल पार्लिमेंट तक वी नुखसान आम आदमी पार्टी नू हो सकता है आम आदमी पार्टी दे श्याने लीडर इस गल नू मन देने सो में नू है लग दे कि आम आदमी पार्टी हर जो जी होने इस कोशिश चाए कि इस मामले नू किवें न बेड़े आ जावे ते वक वक तरह दी रिजड़ी रिसर्च है एक इंटरिम रिसर्च जिनू कह साग़ी है ओदे ते चर्चा चल रही होनी है वी की विजलन्स ब्यूरो नू खुली चुटी देनी चाही दिया या नहीं इस सारा कुछ अन ऐलाने तौर ते हुनदा है क्योंकि ऐलाने तौर दे उत्ते ता पहले ही कहता हम आदमी पार्टी ने कि कनून अपना काम करूगा विजलन्स ब्यूरू अपना काम करूगी पर आम लोग के इंदे सानू उस तरह देखनी रहा सो गल है थी आ के ठीक है दला जी नवजोस सिंग सिद्धू दी रिहाई नो लेके लगाता जो है पत्तरकारां वालो खोज जा रही है मीडिया रिपोर्ट्स विच अलग लग खबरां वी छापदियां रहन दियां सुनननों मिल दिया ने आ सो हून अगर आपा ताजा मीडिया रिपोर्ट्स इगल करिये ता खबरां वी आ रही है कि जिन्नीवी जानकारी तुसी हुनता कि कठी किती है उसे दारते तुसी की कोगे नवजो सिंग सिद्धू दी रहाई नू होर किन्ना समा बाकी है ए पूरा अपडेट तो आड़े तो जरूर चाहांगे तांके तुसी ये पूरी जानकारी दर्श का नाल सांजी करो हरजो जी जितो तक गाल रहेगी नवजो सिंग सिद्धू होना दी मैं उस तो पहला दासना 21 फरवरी नू मंत्री मंडल दी बैठक है और मंत्री मंडल दी बैठक दे वेच विदान सबा दे बजट दे बारे सानू अपडेट मिल सकदा कि सरकार कदों विदान सबा दा बारां चो नशर कारे ने नवजो सिंग सिद्धू दी रहाई नू लेके कुछ दिन पहला एक अख़वार दे वेच उन्नी फरवरी दी गालवी कीती गई सी कि उन्नी फरवरी तो बाद नवजो सिंग सिद्धू दी जेडी रहाई आओ संबव है आज वी फरवरी होगी है पर मैंनू लगदा कि नवजो सिंग सिद्धू ने वी होने इना सारियां गल्नावालत ते आन देना 26 जनुरी तो बाद छड़या होया है जिस तरह दियां रिपोर्टा मुलाकातियां तो मिल रही है ने नवजो सिंग सिद्धू आपने रोजाना दे उठे कामकार पंजाब प्रती जड़ा होना दे दमाग दे विच नक्षा बन रहे है मुद्धियां ते लड़ाई दी योजना बन रही है वो उस ते अगे वाद रहे ने अपने तार्मिक आस्था ते त्यान दे रहे ने पंजाब दे प्रती जड़े मुद्धियां ते सोच विचार वद तारे ने और नवजोर सिंग से दू देन भी नहीं गिन दे इस तरीके दियां खबरावी मुलाकाती दास देने क्योंकि ओ एक बहुत कमिटमेंट दे नाल अपनी जिंदगी दे विच अनुशाशन दे नाल अगे वाद देने तो नवजोर सिंग से दू कदों रिहा होंगे एदा फैसला मेंनू लगदा है ओदों ही सानु आखरी फैसला पता लगना है जिस दिनो जेल दे विचों बार आउनगे सो इसकर के एदे उपर बहुता जादा होन सोचना मेंनू लगदा है छड़ देना चाहिदा है कि नवजोर सिंग से दू कदों होनगे एक गलता है कि नवजोर सिंग से दू वी मईतों पहला आजानगे एस मी ने आजान अगले मी ने आजान किसे वी देना आजान और जदों भी नवजो सिंग से दू रहा होनगे हो सकते हैं नवजो सिंग से दू अचानक ही रहा कारदता जावे ताकि कितना किते सानु पते है के साड़े मुलक चे इस तरीके दे फैसले आं ते पॉलिटिक्स हावी हुंदी है सो नवजो सिंग से दू दी रहाई ते वी पॉलिटिक्स हावी है राजनीती हावी है इस करके विरोधी राजनीती कदी नी चौंदी हुंदी के दूसरा लीडर है जड़ा ओ बहुत परसिदी हासल करे हलाकि राबदी बक्षिश है नवजो सिंग से दू ते करतारपुर साब दा लॉंगा खुला और चे जेडी पूमिका दा कीती है उस तो बाद दुनिया पर दे लोग का दा नवजो सिंग से दू हीरो बन चुकिया है और इमानदार लीडर है पंजाब जे लोग नवजो सिंग से दू चो बदल आज भी देख रहे ने पिछली वरी उस बदल चे रिक दती जानी है और नवजो सिंग से दू दी टीम दे लोग भी दमागी तो आरते त्यार है और उननो पताएगी जे नवजो सिंग से दू नो अचानक भी रहा किता जाओगा ताम ही ओ नवजो सिंग से दू दी अचानक रहाई तो बाद तुरंट एक वड़ा परोग्राम है जड़ा किते ओ लिकन दी योजना दा ऐलान करनगे रहाई तो बाद और उस तो बाद पूरी पूरी इज़त दे नाल सनमान दे नाल नवजो सिंग सिद्धू दा जड़ा वेलकम है ओ कीता जाना है ताकि ओ पंजाब दे वे चो मुद्यां दी लड़ाई नो अगे वदा आज पंजाब दे लड़ाई दी लोड है बहुत सारे लोक ने अपने अपने पदर 10 लड़ाईयां लड़ एने कौमी ङां किसान सांधे वक वक किसाना दे ग्रुप साधा बैवल कलांदा इंसाफ मुञ आफियो कोचा रिखुद हका राखाने हांता पालता राधिकाश Went My Ghana के पालता सर्य कोचे मांटेला जिसे चाहए साघ्ए वद्यारी ने प्रालते भादें, ने साड़े आंगनवाडी आले ने पजाब देविच पामेच शाड़े अधियापक ने ए साड़े कि यहाज़े हैगे ने बहुत सारे सारे साले आख walking तूबल कारपोरेशन आख till शिया ने दा काम नवजोज सिंग्शेदू करने गे क्योंकि ये सच है कि बहुत सारे जड़े लीडर ने उना दी आवाज सादे मीडिया दे वेच भी दबी होई नजर आ रही है पर नवजोज सिंग्शेदू दी जड़ी आवाज है उन्हों मीडिया भी काफी पदर तक दबा नहीं प देते बोलना है उस मुद्धे ने उबार लाना है तो इस करके होन एगल सोचनी बहुत सारे लोका ने च्छाड़ती नव जो सिंग से दूदी टीम दे में मेंबरा ने क्यों कदों रहा होनगे क्योंकि सबनों ये लगदा कि और अचानक रहा होनगे और अचानक वी मई और डेडलाइन है उस तो पहला कदी वी अचानक रहा हो सकने ने मैं एही कहा सकता बलो जो है लगातार साजशा रचियां जारी याने आमादमी पार्टी नू बद्नाम करने या फिरुना दे काम देविच अडिक के पान ले सो की में देख दियो एजो इल्जाम आमादमी पार्टी दे पंजाब दे लीडर लगा रहे ने उद्धर दूसरे पास से मनीश चावट नहीं पाए जाएगी सो जो विरोधी तिराम वलो वी इल्जाम लग रहे ने या फिर आमादमी पार्टी दे लीडर वलो जो गल्ला कहीं जारी याने इस सारी चीजा पिछे मन्षा की नजर आ गाए सी पर मनिस् सुधिया कल पेश नहीं होए मनिस् श१िया ने पत्रकारा नल बोल दे होए एगल कई सी के मैं डली दे बजट बनाऊ दे वेच रुज जा हुयां डली दा बजट आ kein आखरी लग पक दिनने फर्वरी दे 했습니다力 और अनुआ जाइ रहे हैं? मनीश सुधियां केंदे कि आसी पेलावी सह जोग कीता है जंसियांदा सारे यां पथा है पहला कई तरह दी छापे मारी भी होई मनीश सुधिया थे बैंक दे लॉककर भी चैक कीते गए पशले समयादे विच बेठी है क्या है कि ओ फर्वरी तो बात जानगे हुन सी बी आई चो पेश नहीं होए काल हुन विखना लिगा ले रहेगी कि सी बी आई उना नू कोई अगली डेट दंदी है या सी बी आई सिद्धी मनीश से सोधिया कुले दुबारा दबिश दंदी है या उना नू दुबारा विजल दिया और आम आदमी पार्टी जान बुझ के पेश नहीं होना चौन दे असल चिद्धी डिली डी एक साइज पालिसी है ओ आम आदमी पार्टी ने मुड़तों प्रानी लागू कारदती सी और पंजाब चिद्धी मन्तरी ने हरपाल चीमा उना दा कहना है कि डिली डी एक सा गहल चान किता जारहे है उना दा एक अपना तरक है उनज दिली दे वेच नगर ने गंदिया चूना दे वेच खजे तक मेजर नहीं चुना गया डेपटी मेर नहीं चुना गया अर्विंद केज épisode आल अदालत च भी गए उना दा गिला दिली दे लैट्टिनेट गवर्नर देनाल बरकरार है हुन बाई तरीक दा समय अर्विंद केजरीवाल ने किया है कि बाई तरीक नो असी चोने आ कि मेर ते डिप्टी मेर दी चोन होवे पर की बाई तरीक नो दिल्ली नो मेर मिलेगा डिप्टी मेर मिलेगा इदे उपर वी हजे नजर रहेगी दिलीच आमादमी पार्टी और पार्ती जंता पार्टी दे वेच बहुत आत्त दी स्यासी लड़ाई चल रही है अर्विंद केजरीवाल कहारे ने के पार्ती जंता पार्टी जान बुझ के मेर दी चोन नहीं होन दे रही जद की बीजे पी दे लीडर कहरे ने कि आमादमी पार्टी ही मेर दी चोन च अडिका बन रही है तो ये बड़ी दुचित्ती आली जड़ी स्थिती है दिली दे वेच बनी होई है हरजो जी में गाला गगे वदाना चोना जी मैं तुसी पुछे हा की केडी अज यही खबर है जीदे ते उसी गाल लगे वद आनी चौने हो रवनीर सिंग बिटू होना दा ब्यान एक वरी फेर आया कौमी इंसाफ मोर्चा दे कौमी इंसाफ मोर्चा लगातार बंदी सिंगां दी रहाई दे लई सविदानिक तरीके देना लडाई लड़ रहा है कनूनी तरीके देना सफाइन करनिया पैन गिया होना ले समेच के जे रजीव गांदी दे कातलां दी रहाई हो जान दी है तिड़े बाकी लोग ने पावे ओं फांसियां दी हैं सजावा काट रहे ने अगर उनना नूं फांसी नहीं दती जान दी तै समेच देखो सुप्रीम कोट ने केंदर सरक कि बिल्वान सिंग राजवाना दी फांसी दे माम ले ते जेड़ी उनने रहम दी पेटीशन लाई है के इंदर सरकार हो दे ते फैसला करे के इंदर सरकार सिर्फ यह कैद वे कि यह सेंस्टिव माम ले देना लगाल नहीं चलनी सुप्रीम कोट ने के दता सो हुन सरकार नू पता है प्रफेसर पुलर उननों फांसी नहीं लगी एग्जेक्विशन नहीं कीती गई फांसी दी ते बाद दे वेच सुप्रीम कोट ने उस फांसी दी सजा नों उमर कैद च बदलिया ते उमर कैद तो बाद वी एक रहाई दी पर करिया रजीव गांदी दे कातल वी उमर कैदी सजा पोगत रहे सी साड़े दिवंगत प्रदान मंत्री ने उनना दे कातल वी उमर कैद पोगरे सी रहा होगे एदा मतलब है कि साड़े कनून दे वेच बहुत सारिया जडिया ने बहुत सारे पेद ने जिनाते सपष्टता नहीं है कौमी साब मोर्चा ओही डिफाइन करे सविदान साड़ा कनून डिफाइन कर दे इस करके रवनीत बिटू दा अपना तरकेदे को रवनीत बिटू दे ता प्रवारत मेंबर सी रवनीत बिटू ता साब का जड़े मोखमंतरी सी दिवंगत मोखमंतरी मर्हूम मोखमंतरी ब्यानत सेंग उना दा प्र प्रवार दा मेंबर है इस करके रवनीत बिटू डीड़ी गाल ला है ओ उस पावना दे नाल वी है कौमीन साफ मोर्चे दा कल वी एक जथा जड़ा बीबियां दा जथा ओ अग्यवद्यासी ते फेर उना ने जाप कीता और ओ संगारशों से तरह नालोना दा चल रहे हैं सो डला जी बौछ बौछ तानवाद के तुसी इना सारियां ही खबरा दे उपपर पूरी जानकारी जो है दर्शकनल सांजी कीती तीगया, दर्शकनल भी तानवाद कारदे आं, जो हमेशा ही प्रोग्राम देनाल जोड़ा देने समय समय ते आपने सुजा, आपने विचार, साधेनल, सांजे भी कार देने फिलहाल दले ही मेनू यानि के हरजोद कौन वीदियो जी इजाज़त तनवाद बहुत बहुत तनवाद जी